किया ये सिर्फ नारा था या वाकई चार्जपार लाने की प्लैनिंग भी है दुनिया भर में देश भर में फिर एक वार मोडी सर्था ये नारा गूंज रहा अकिलेश जी ने तो एक रिपोर्टर को बोला कि उत्तर प्रदेश में समाध्यदी पार्टी और कॉंग्रेस कि यहीं दो लड़कों की जोड़ी की 79 सीड्स आएंगी यहीं दो लोगों ने फिल्म मनाई थी ना 2017 में और फिर वो फ्लॉप हुई थी बुरी तरीके से फ्लॉप हुई थी और फिर यह बिछड़ गये थे फिर दो भाई वापस मिलें है आपस में दोनों शहजादे पाकिस्तान मन गया पाकिस्तान मन गया हमारे रिपोर्टर हमारी आंकर ने एक सवाल पूछा एक महिला से उसका जो जवाब था मुझे लगा है आपको दिखाना चाहिए माता पिता है माता पिता है मौधी जी मारे भाई भी है करोणों लोग यह महसूस करते हैं नमस्कार विवस मैं हूं अमीश देवगन और आप देख रहे हैं न्यूज 18 और न्यूज 18 पर हम इलेक्शन की मेगा कवरेज आपको लगातार दिखा रहे हैं पूरे देश में हम आपको हर खबर से रूबरू कर रहे हैं लेकिन छे चरण का चुनाफ समाप्त हो चुका है लेकिन इस छे चरण के चुनाफ के बाद भारतिय जनता पार्टी आज कहां खड़ी है ये बताने के लिए मेरे साथ मौजूद है भारतिय जनता पार्टी के सार्थी यानि भारतिय जनता पार्टी के राष्टे अधक्ष जगत प्रकाश नडड़ा नड़ा जी आपका अब हो दी नहीं आएंगे बीजेपी कितनी आएगी क्या ये सिरफ नारा था या वाकई चारसो लाल पार लाने की प्लैनिंग भी है नहीं भारतिय जनता पार्टी ने ट्रै किया था कि हम एक लक्ष लेकर के चलेंगे और लक्ष बड़ा होना चाहिए और लक्ष हम लोगोंने चार सो पार यानि 370 के आसपास भारतिय नता पार्टी की सीटे आएं और बाकी NDA की और हम 400 पार करें और उसी लक्ष को लेकर के हम चलें यहां इसमें जो प्रधान मंत्री जी ने कहा वो उनका कहने का जो अभिप्राय भी है वो यह है कि शुरू में हमारा विपक्ष इसी बात पर उलज गया कि 400 पार नहीं करेंगे 400 पार नहीं करेंगे यांनि हम 400 पार लाइख हैं यह उन्होंने इंडरीकली कमिट कर लिया और वो हमारी potentialिटी हमारा potential 400 पार करने वाला है और उसको वो डिवेट करते रहे और उनको यह पता ही नहीं चला कि उन्होंने ही इस बात को जनता में कि भारतिय जनता पार्टी इतना सामर्फ रखती है कि वो कर भी सकती है इसलिए उसको वो नकारने का प्रयास करते रहे लेकिन उन्होंने फिर उल्जा भी दिया उन्होंने बोला कि यह 400 पार इसलिए चाहिए कि बीजेपी आरक्शन को ही समाप्त करना चाहिए हमें मालूम है कि इस तरीके के शड़ेंतर रश्टे रहेंगे और हमको उन शड़ेंतरों को स्पेड अ स्पेड लोगों के सामने साथ स्पस्ट करना है लेकिन एक एक एको सिस्टम ने इसको बड़ी खाद पानी भी दी तो जिवित है पिछले 70 साल से जो एक परिवार को अंग्रेस ने 2004 में उनको 145 सीटे मिली 2009 में उनको पास 206 सीटे मिली और 2014 में हमने देखा वो 44 पर वर्ड वाइड हमने तीसरी बार सरकार को रिपीट होते हुए नहीं देखा तो बतार बीजेपी के प्रेजिडेंट राश्ट्री अध्यक्षिन क्यों सरकार रिपीट होगी एसा है पहली बात कि भारतिय जनता पार्टी और हमारे नेता सम्मानिय नरेंद्र मोदी जी और उनके नेत्रतुमें हम सत्ता पर बैठ करके भोगने नहीं आए हम सत्ता पर बैठ करके लोगों की सेवा करने के लिए और लोगों का दुख दर्द तकलीफ उसको दूर करने के लिया है और प्रधान मंतरी मोदी जी ने पिछले दस वर्ष नहीं बारा वर्ष गुजरात के और दस वर्ष यहां के हम जोड ले उन्होंने दिन रात पल पल एक एक घड़ी उन्होंने जीवन का भारत की जनता की तस्वीर तकदीर बदलने के लिए उनको सशक्ति करन करने के लिए उनको इंपावर करने के लिए देश को आगे ले जाने के लिए हर पल लगाया है तो दोनों के सोच में अंतर हैं क्योंकि अटल जी की सरकार भी हमने 2004 में जाती हुई देखी उस समय एक शाइनिंग इंडिया मूव्मेंट था बार बार ऑपोजिशन एक नेरेटिव को बिल्ड कर रहा है क्योंकि हम छे चैनल पर पहुंच चुके हैं चुनाव के क्या ये शाइनिंग इंडिया मूव्मेंट नहीं हो जाएगी भारतिय अंतर पार्टी के साथ क्या ऐसी संभावना की बात जो कुछ एक बड़ा वर्ग कर रहा है वो सदा सदा से करता हुआ वही अर्विंद के जीवाल 220 मलिका अरजुन खड़गे ने दावा किया है उन्हें बोला कॉंग्रेस की 270 आ रही है और एक नेता तो ऐसे मैं उनका नाम क्या लूँ वह पहले से पार्टी में गए वहां से लात पड़ी तो भार आ गए अब हाला कि वह दबेश हब्द में कह रहे मैं बहुत जिम्मेवारी के साथ कह रहा हूँ यह अपने खुशनमा इनको रखने वाले लोगों के साथ घूमने वाले लोग हैं और वो इनको गलत फहमी में रखने वाले लोग हैं और इनमें भी कोई एक मत्ता नहीं है यानि यू कुन अंडिस्टैंड इस सीरियसनेस उत्तरप्रदेश में समाजवधी पार्टी और कॉंग्रेस की यानि दो लड़कों की जोड़ी की 79 सीट आएंगी एक बनारस उन्होंने बुला उन्होंने कोट क्योटो की सीट हो सकता है बीजेपी जीत जाए ऐसा है मैं उसमें भी कहना चाहूंगा यही दो लोगों ने फि अब भी उत्तरप्रदेश के परभारी थे सपा और बस्पा का एक बहुत जबर्दस अलाइंसता आरेल डी भी थी इस बार आपको उत्तरप्रदेश का नंबर कैसे दिखाई देता है अखिलेश जी को 79 अपना दिखाई दे रहा है हाँ वो ठीक है भारतिये जनता पार्टी 2019 से ज्यादा सीटों से 2024 में उत्तरप्रदेश में आईगी आप कह रहे हैं कि 63 से ज्यादा सीटों जी बिलकुल जी मैंने प्रधानमंती मोदी का इंटर्व्यू किया तो उन्होंने का कि मोदी का घोर विरोध करके ही विपक्ष चुनाफ जीतना चाता है मानो मोदी का गाते मोदी जी को ही याद करते हैं क्योंकि उनको मालूम है कि उनके साथ वो टक्कर ले नहीं सकते और भारतिये जनता पार्टी के लिए भी ये बहुत सौभागी की बात है कि हमारे को ऐसी सक्षियत ऐसा नेता पार्टी में हैं जिनकी जिनका लोहा डेश बानता है और बोधी रागना अलापे या मोधी जी के बारे में दिन रात बात ना करें तो और करेंगे क्या जी मेरा पॉजिटिव एजंडा कभी किसी देश के सामने तो रखा नहीं लेकिन पॉजिटिव एजंडे की आप बात कर रहे हैं लेकिन भारती जनता पार्टी निरंतर पहले तक बार-बार आरोप लगा रही है कि कॉंग्रेस इंडिया लाइंस इंडी गड़ बंदन जो है वो तुष्टी करण की पॉलिटिक्स को कर रहा है और बहुत सारे आपके नेताओं के बयान है प्रधान मंत्री मोधी का हिमनत विश्वा सर्मा का मैं एक एक करके बयान क्या स इस्ट्रिम लीक की चाप है देखिए इस बात सच्चा ही है सबसे पहली बात कि मोधी जी ने इस देश की सेवा ब्रधार प्रधान मंत्री दस साल और दस साल में उन्होंने गाओं गरीब वंचेत पीड़ेत सोशेत दलेत युवा किसान महिला सब की चिंता की और जितने भी प्रोग्राम जितने भी कारिक्रम जितने भी स्कीम्स मोधी जी ने लौंच की उसका एक मंत्र था सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास सबका प्रयास कॉंग्रेस पार्टी ने अपने मैनिफेस्टों में शडेंत्र पूर्वक शब्द मेरा सुझीए का शडेंत्र पूर्वक चालाकी से फिर से विभाजेन की बुईज को बोने का काम किया हमारा आइडियोलजिकल जगड़ा क्या है जस्टिस तू आल अपीजमेंट तू नन इस पॉजिटिव सेकिलोरिजम उनका उनका नारा क्या है डिविजन एंड रूल डिवाइड एंड रूल जब सबको सारी चीज़ें मिल रही है और हमें उसका बखान भी नहीं कर रहे हमा सजाना सुसाइटी डिवाइड होती है आपने अपने मेनिफेस्टों में परा वन परा फाइव परा सिक्ष में आपने लिखा कि हम माइनरिटी को स्पेशल प्रेutz देंगे आपने लिखा कि हम एजुकेशन में उनको हम स्पेशल ल्रिजरूरेशन देंगे आपने लिखा कि हम उनको स्पेशल ट्रीटमेंट देंगे अगर आप ये लिखते हैं तो माइनॉरिटी आएगा ही आएगा क्यों क्यों कि जब हम कह रहे हैं कि देश को एक नजर से देखो जस्टिस टू आल सब को ये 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 तुम अलग अलग देखने का काम क्यों करते हो लेकिन तुम ने किया फिर मोदी जी को याद दिलाना पड़ा कि ये वो लोग है जिनका विश्यस डिजाइन है कि इस देश के संसादरों पर पहला फक मुस्लिम का है मैं नहीं किया रहा हूं डॉक्टर बन्मोन सिंग ने कहा है एक वार नहीं का दो वार कहा है लेकिन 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 और राहूल गांधी ने वह अपने भाशन में कहा कि माइनॉर्टिस को हम रिजर्वेशन देंगे 2012 में एक बात हुई थी उसको बारा साल बात पिक कर लिया गया प्रधान मंतरी मोधी ने उसका जिक्र किया हमारे चैनल ने भी उस बाइट को दिखाया लेकिन मेरा फिर प्रश्ट वही है कि मुस्लिम आरक्षन की बात कॉंग्रेस कह रही है कि हम मुस्लिम आरक्षन नहीं कर हूँ जब बाबासाब अबेट करने सम्विधान समीती के सामने और कंस्टिटुएंट असेमली के सामने जब घंटों डिसकुशन करने के बाद स्पष्ट कर दिया कि धरम के आधार पर आरक्षन नहीं होगा तो यह ममता मुतर्मा ममता धीदी यह बैकवर्ड की लिस्ट में मुस्लिमों को डाल करके बैकडोर एंट्री करने का जिसका हाई कोट ने इसको स्ट्राइक डाउन कर दिया यह क्या अर्थ बताता है लेकिन लालों जिस पर कॉंग्रेस चुप है कि नहीं है तो कॉंग्रेस की सरकार ने आंदर प्रदेश में चार वार बैकवर्ड के हिस्से करनातक में बैकवर्ड का हिस्सा मारने का काम किया कि नहीं किया और सिद्धर अभय ठाकि चाती ठोक के बोलता है कि यह हम करेंगे यारे तुम समयदान के खिलाफ कर रहे हैं मैं इस बात से एगरी करता हूं कि यह सब कुछ हुआ लेकिन अगर हम देखें तो क्या आपको अगर मुसल्मानों को अरक्षन मिल भी जाएगा तो बीजेपी के पास से क्या चला जाएगा अगर देश निकल जाएगा हां से तो क्या चला जाएगा यह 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 इसी के बराबर तो है मुसलिम लीग ने क्या नारा दिया था मुसलिम लीग का नारा क्या था स्पेशल इलेक्टरेट इस स्पेशल विजर्वेशन पाकिस्तान बन गया मोधी जी ने सब को दिया एक किसी को भी नहीं कहा कि ये घर मेंने मुस्लमान को दिया भारत के नागरिक को दिया कभी नहीं कहा उन्होंने उनका भारत के नागरिक को दिया सोच और शब्द मानसिक्ता को बताते हैं चावल का एक दाना चावल की किसम को बताता है और इसलिए कॉंग्रेस पार्टी और इंडिया लोग ये मोदी जी का विरोध करते करते आज देश का विरोध करने आपने बंगाल की बात करी वहाँ पर मुस्लिम आरक्षन लेकिन ममतब एनरजी के हाइचा नहीं मानेंगी मैं क्या कहता हूं इसके सीधे बोलती ना कि मैं समविधान को नहीं मानूंगी परितों समविधान मानने वाले लोगा लोगा समविदान मान रहे हैं जिनकी शब्दावली ऐसी है आपके खिलाफ कोई कोर्ट का जज्ज्मेंट चला जाए आप यह कहते हैं कि yes we will examine the court judgment and we will take a legal resort no you didn't say that means you do not have any faith तुमारे पक्ष का फैसला हो जाए तो कोर्ट अच्छा तुमारे तुम चुनाओ जी जाओ तो ECI अच्छी नहीं तो EVM को करो बदनाम तुमारे पक्ष में वो एलेक्षन तुमारे पक्ष में कोट का फैसला ना है तो को जुडिशनी को बदनाम कर दो गए ऐसे चलता देश पर जब यह फैसला आया वर यह शॉक्ट जो कियाव आपको पता था यह कौन सा जब बैकडोर एंट्री यू कैनोट डू दाट आट आप रिलिजन के लोगों को आप बैकवर्ड का फैसलिटी नहीं दे सकते हो यह फैसलिटी लेने के लिए आपको उस की रिजर्वेशन एक पर्टिकलर सामाजिक विवस्ता को ठीक करने के लिए दिया गया है उसमें आप नही या आइडिया नहीं है लेकिन बीजेपी आइडिया लाई कहां से है राहुल के मुह से राहुल ने बोला उन्होंने बोला कि हम यह फिर से देश के रिसोर्स को हम एनलेसिस करेंगे और देश के रिसोर्स को री डिस्ट्रिब्यूट करेंगे अब इसका कोई और अर्थ होता हो तो मैंनी जानता लेकिन भारत और इंग्लिश में और हिंदी में इसका मतलब यही निकलता है कि देश की संपत्ति को हम फिर से डिश्य को प्र गया है है करेंगे और लग्लिश पाम के लिन श्या जमेंहरत उसको मेरे और उचरीं का निया का म गरी थरफिıldोट यूजिए जर्फिरेश कore Ilm나 ठीकन ठीकलता रहें अव्यठिए। आपने बडा दिल्चस्त वा दिया लेकिन अप नहीं है एक आपकहा बयुक्त जो फिर अपने इस यह पाच वालों को देने यह कि यह पीए मेंने कहना कि दिवीगिव इस्पेशल treatment to Muslims to minorities तो इसका आर्थ क्या बनता है हम क्या सोचेंगे इसमें से मैं एक तरफ बोलू कि मैं टौफी लेकर के आओंगा फिर मैंने उनके लिए स्पेशल treatment रखा हुआ है तो मेरे समझ में नहीं आएगा कि बर्डे का के किसको खिलाएंगे जी मैं राम मंदिर की बात कर लेता हूं प्रधान मंत्री मोदी ने मेरे साथ चाक्षातकार किया और उन्होंने पहले भी यह बात को बोला लेकिन उसमें बहुत पश्ट रूप से कि कॉंगरेस की planning है कि अगर वो सत्ता में आएंगे तो राम मंदिर पर ताला लगवाने का काम करेंगे उन्होंने कांगरेस के गांधी परिवार के एडवाइजर की बात को कोट करा क्या आपको लगता है कि आज की युग्बे कॉंगरेस ऐसा बड़ा रिस्क लेगी अगर स कांगरेस को भी पता है कि इसका रियक्शन बड़ा जबरदस्त होगा ऐसा ना दिल की बात जुआ पर आही जाती है वो दिल की बात जुआ पर आई है अब जुआ पर आई है तो इसको आगे लोगों तक समझाना हमारा काम ही है कि दिल के अंदर है क्या यह है उनके दिल में लेकिन इसे चोड्र हो राइस करने का प्रयास नहीं, आप सुनातन को गाली दें और आप चुप रहेंd राम् मन्न राम के खिलाफ आप एफिडेज़ डालें राम कालुपनिक है इसका कोई परमान नहीं है इसका कोई व्हे यान परमान नहीं है और हम चुप रहें ये कैसे होगा हम राम को लाएंगे की नहीं लाएंगे हम राम को लाएंगे की नहीं लाएंगे और फिर लोग बोलते हैं कि जो राम को लाएंगे उनको हम लाएंगे तो हम क्या करें इसमें बताइए तो हमारा राम हमारे लिए आस्था का विशे है पॉलिटिक्स का विशे नहीं है बिल्कुल नहीं पर अड़वानी जीन ने तो यातरा निकाल लिए आप लोगों हमसे प्रशन पूछ रहे हैं अगर आप राम मंदिर अपरेल में करते तो जादा अच्छा था अरे भी राम का प्रान प्रतिष्था ग्रहों के अनुसार और मूरत के अनुसार होता है चुनाओ के डेट के साथ नहीं होता उसका कर्शन हमारे लिए राम वोट का विशे नहीं है और कि यह आप भी आपसे भी कही बार पूछ चुका हूँ मैं यह पोलराइज बीजेपी को बार-बार पोलराइज फैक्टर क्यों माना जाता है जब से सिंस दा इंसेप्शन ऑभार्तिय जनता पार्टी जब जनसक से भारतिय जनता पार्टी बनी आज 2024 के अंदर भी यह सवाल बतौर पत्रकार मैं आपसे पूछ रहा हूँ या और बाकी पत्रकार भी पूछते हैं इसा है कि यह बच्चे कॉंग्रेस पार्टी आग से खेलती है हर चुड़ाओं में जब आग से खेलती है और जब जलने लगती है तो फिर बोलती है पॉलराइजेशन हो गया आप मैंने क्या कहा आप बताएए अकलेश जिन्ना को लेके आया था कि नहीं आया था हर चुनाओं में लाने वाला कौन है आपने अपने पैरावान फाइव और सिक्स में लिखा नहीं लिखा स्पेशल ट्रीटमेंट टू माइन कर रहे हैं तो जब आप इस तरीके की डिविजिव फोर्सिस का जो आपका अग्रेजों से आपने जो मंतर सीखा डिवाइड एंड रूल डिविजिव पॉलिटिक्स वह आप हर इलेक्शन में करते हो और आप माइनौरिटी वोट को सीख करने का प्रयास करते हो तो आटो मि अमिर्शा कर रहे हैं और राजनाजी ने तो यह बोला पियो के खुद बखुद भारत में शामिल हो जाएगा तो मतलब अगली सरकार का एजेंडा यही है क्या ऐसा है जो एजेंडा हुआ हुआ हमने मैनिफेस्टों में लिख दिया है जी लेकिन जो वहां के हालात चलते र है और हम वहां तक की बात करते हैं लेकिन बीजेपी ऑन रिकॉर्ड कई बार बोल चुके है कि पी ओके को हम अपना हिस्सा मानते हैं लेकिन फारुक अब्दुल्ला और मनी शंकर एयर को बहुत तकलीफ है वो कहते हैं कि पाकिस्तान की इज़त करनी चाहिए उनके पास परम है आज मोधी जी की राज में घर में घुस करके पाकिस्तान को सिखाने की आदत हमें बढ़ी है मेरा अगला सवाल है कि फवाज चौद्री है पाकिस्तान के पूर्बंत्री उन्होंने राहौल गांदी की तारीफ करी केज़्िवाग की अबी तरी एक बात पर हला एक से राष्टियता पर प्रशन खड़े होते हैं कि नहीं होते हैं। राष्टियता प्रशन खड़े हैं। तो आप चुपके चुपके भाएं और दाएं क्यों खिसका रहे थे। एक वार अखिलेश को दिया, एक वार संजे सिंग को दिया। आप चुप क्यों थे। वह विज्वल निकाल करके आप देखिए। वही उत्तर दे रहा है कि आपके कर्म बोल रहे थे कि हिम्मत नहीं हो रही थी कि आप इसका जबाद दे सके। तो ऐसे लोग जो सत्ता में आने के बाद लोगों के साथ इस तरीके का दुर वेवार करते हैं। उनकी पोल तो कभी न कभी खुलती है। क्या आपको लगता है कि ये विशे चुनावी फैक्टर भी बनेगा। कौन सा। ये अहम मादभी पार्टी के चरितर को बताता है। तो जब क्यारेक्टर को बताता है तो निश्यत रूप से वो चुनाव में भी लोग उसको देखते ही है। पर अर्विंद के जीवाल ऐसा बार-बार क्यों करते हैं कि वो हर चीज का ब्लेम भरती जनता पार्टी पर डाल देते हैं। अब वो ये भी कह रहे हैं कि अगर इंडिया अलाइस की सरकार आ गई तो उनको जेल नहीं जाना पड़ेगा। ये सब वोट अपने तरफ खीचने के लिए अपने इज़त आबरू को दाव में लगा करके किसी भी तरीके से वोट आ जाए ये इस तरीके से बिहेव करें। प्रिश्य तरीके स्पेशल ट्रीटमेंट है दिश्चित रूप से हम सुप्रीम कोट की इज़त करते हैं और सुप्रीम कोट के जज्ज्मेंट को मानते हैं लेकिन सिर्फ चुनाओं के लिए बाहर निकले हैं वो एक तारीकों वापस आएंगे इसका मतलब बड़ा सपस्थ अब है कि सुप्रीम कोट मानता है कि इनको इनकी जगह वहीं पर है और उन्होंने दिया है तो दिया है आए तो दिया है एक सवाल मुझे समझ में नहीं आया कि वो किस बहाब पर कह रहे हैं कि अगर चार्ज उनको इंडिया लाएं जीत गया तो उनने जेल नहीं जाना फिर उनको उनको बेल मिल जाएगी यानि क्यों को किसी सरकार से इंफ्लूंस होता है उनकी कारेशली का तरीका है अबे और गेट लॉस्ट तो वो सोचते हैं कि सब्सक्राइब आते तो हम इनको कहते हमारे को डिक्टेट्स मानों ने तो गेट लॉस्ट भारती इंदा पार्टी ऐस कि हर एजेंसी का दुरूप प्योग करके विपक्ष को समाप्ट करना चाहते हैं और आप दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी के राष्टे द्रक्ष हैं और आरोप आपकी पार्टी पर लगाए जाता है कि आप लोगतंत्री समाप्ट करना चाहते हैं आप बुरे कर्म करो और दोश किसी और पर जड़ोगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगग करना ये विपक्ष का काम है बुरे करम करो और फिर छुपाने के लिए दूसरों पर दोश गड़ो ये इनका स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रिंसिपल है अब रही बात EVM की जीत जाओ तो तुम पहलवान हार जाओ तो EVM दोशी ये क्या तरीका है हमारे हाँ कहावत है हिंद पिछली एक महिने में इन लास्ट थर्टी डेस सुप्रीम कोट के दो फैसले आए हैं जिसमें विपक्ष को मू की खानी पड़ी है लेकिन इसके बावजूद विपक्ष मानने को तैयार रही है इसा है ये मू की खाने के बावजूद भी इनका political agenda है कि मोधी जी की credibility पर प्राश्मचिन कैसे खड़ा कियासां नहीं है नतीजों के बाद अगर कुछ कमी रही तो बतौर बीजेपी राष्ट्री अध्यक्षाप का प्लान B क्या है ऐसा है कोई कमी नहीं रहेगी आप अमीज जी मेरी बाद पूरी जिम्मेवारी से अब मैं आपको बता रहा हूँ एक दम आप चार तारी को हमको मिलिएगा कोई कमी रहने वाली नहीं है कोई प्लान B की जुरूरत नहीं है एक तरफा लोगों ने मोधी जी को आशिरवाद देने का मन बना लिए बीजेपी का नंबर क्या होगा चार सो पार बीजेपी स्टू 370 प्लस 370 प्लस अभी भी जी जी चलिए क्या आपको लगता है क्योंकि आप अच्छान मंत्री बोलूँगा ऐसा है कि अब मैं हमारे पार्टनर रहे हैं मैं अच्छा नहीं लगता लेकिन है हसीन सपने ही है जी और राहुल गांदी जो है वह खटा-खट गरीबी को समाप्त करने की बात कर रहे है पहले गरीबी का गर समझने क्या है तब गरीबी समझ मैं इसलिए लगता है क्योंकि उनको कोई चीज समझने की आदत नहीं है आपने उनका नया नाम करन भी कर दिया वह पर्ची वाले नेता है आप इने सदन में बोला ता उसकी बाद से पूरी बीज़बी बोले लग गई है तो सचाई बोली ना मैंने पर्ची वाले नेता है क पार्टी में कोई बोलने वाला नहीं है क्या आत्मा समाप्त हो गई है क्या इसी के लिए कॉंग्रेस बनी थी क्या तो यह कॉंग्रेस तो हाईजक्ड है तो और उनको यह पर्चिया कौन दे रहा है कौन से इजेंड़ा उठाकर के ला रहे है अरे पहले अपने पिदा जी क है हमारे साथ ही रहूल जी बोलते हैं इसे इलक्षिन कमिशन नहीं है सुप्रीम कोट नहीं आपने मेरे से इंटर्व्यू में कम से कम 20 वार उनके वारे में प्रस्न किया जी अब इसे मीडिया उनको क्या प्रोजेक्शन दे सकती है लेकिन बात बड़िस पस्ट है कि आप य लेवल प्लेइंग कहां है स्पेशल फील्ड है उनके लिए हम हैं लेवल पर आप हमको जब बोलते हैं मैं इंटर्व्यू के लिए त्यार हो जाता हूं यह तो वह शाही खांदान से हैं जो सिर्फ बोलेंगे बोलेंगे सुनेंगे नहीं प्रधार मंतरी ने तो पचास से है और अमेच शाह जी ने कहा कि इस बार आपके पास एक बड़ा मौका आया है सरकार भी बीजेबी की लाने के लिए नीचे भी और उपर भी कॉंग्रेस की एक सरकार हिमाचल छोटा सा राज्य वहां पर बनी और आप लोग उसके भी पीछे पढ़ गए हम पीछे नहीं अभी शेक मनु सिंग्मी ने किया अभी शेक मनु सिंग्मी ने कहा खाना हमारे साथ खाया लंच हमारे साथ किया डिनर हमारे साथ किया वोट कहीं और डाला है यही तो इसका मतलब आपसे परिवार नहीं समल रहा है आप सरकार चलाने लायक नहीं है आपके आपके बीच में से भाइयों बेज़ है और भाइयों के मंद में में कुछ और है। यह आपको पता नहीं चलता है आप PARTY चला रहे और दोस मेरे उपर दे दो। तो फोज ची सव श्रमान सबाइना है 6 सब्सक्राइड केprofessionals ने बोला कि जिस इस मंदिर में गई उस मंदिर को धोना पड़ेगा एक बड़ा कॉंट्रिवर्शल स्टेट्मेंट देखिए यह सब लोग इसी अंदाज में जीते रहे नहीं सब यह यह प्रिंस प्रिंसेस की पार्टियां है यह तो वी राजा के उस खांदानों से आते हैं तो इनको वह कोई मंदिर में ना जाए सिर्फ पूजा मैं ही करूँ मैं ही अभीशेक करूँ मेरा ही अधिकार है इस मानसिक्ता में पले बले हैं बड़े हैं तो इस तरीके के लोग बोल सकते हैं बेबकुल आखिर में मेरे दो चोटे-चोटे सवाल हैं मैं नंबर की बात करूंगा आपके सब्सक्राइब कर आगे 21 की से लेगा चाहिए नंडरा और तेलंगाना दोनों में अच्छा करेंगे क्या नंबर जो है दस को डबल क्रॉस करेंगा तेम डिजिट क्रूस करेंगा तेलंगाना में और हम अंदर प्रदेश में चे में से चार्जी तेंगा और हम स्वीप सब्सक्राइब कर निए तो आपको लगता है तो आपको लगता है अगए नॉर्धन इंडिया में आपकी शीट्स कम होंगी तो यहां आपकी अच्सी और नौर्थ में हमारी सीट्स कम नहीं हो रही है जी आप मुझे ऐसा मत समझी कि हम यह सीट्स करते हुए हम इसको जी बीजेपी धारा 370 हटा चुकी है राम मंदिर बना चुकी है तिरी सिरी टर्म में बड़ा एजंडा क्या हुआ यह हम लोगोंने मैनिफेस्टों में कहा है लोगों की सेवा करेंगे और बाकी आपको सब मालूमी है सीए का विशे था बाकी सारे विशे थे हमारे हमारे आइडियोलजिकल विशे उनको आप राज्य सरकार में मंत्री रह लिए बीजेपी के राश्टिय धक्ष रह लिए जाप है यहां आईये में यहां दिल्ली आगया इसलिए पार्टी को मैंने समर्पित कारे कले करता हूं जो मुझे यह ने तो बताना नहीं होता कि इसको वोड़ी जी को दिया हुधिया हुधियों दिए जो मारी पुझ यह बहन बोल रही है यह भारत के करोणों लोगों के घर की काहनी धूर्व करोनों लोग ये महसूस करते हैं कि उनके दुख दर्द को, उनकी तकलीफ को, उनको एंपावर करने का, सरशक्ती करने का काम प्रधान मंतरी मोदी जी ने किया है और इसलिए मैं कहता हूँ कि मोधी जी ने समाज के दर्द को समझ करके उनको उनकी सेवा में हर पल पिछले दस साल बतौर के धान मंतरी लगाये है और इसी कारण से आज इस तरीके से हमारी माताएं बेहनों का करोड़ों माताओं का आशिरवाद मिल रहा है प्रदान मंतरी मोधी को अपना भाई अपना भावक मान रही है ये बहुत बहुत बड़ा इमोशन है लेकिन मेरा आखरी रैपिट फायर तीन सवाल होंगे और चानल जून के बाद ज्यादा चर्चा किसकी होगी राहुल गांदी की या इवियम की ऐसा है कि वो एवियम की चर्चा करेंगे और चर्चा करने वाले राहुल गांदी होंगे बीजेपी की बड़ी चनाती कौन है ममता बिनर जी या अरविंद केजरीवाल ऐसा है ये सब एक बराबर है इसलिए हमारे लिए जो देश को कमजोर करने वाली ताक्ते हैं उनमें य और ये जो है ये थूरा परसल सवाल है जעदा पसंद आपकी कौन है सरकार है या संगठं है Resp करिन और चली इसा है कि मैं पार्टि का कारे करता हूं मुझे जो जिम्मेवारी दी जाती है और पार्टि मैं हमेशा में काम करता हूं सरकार में रहा हूं तब भी मैं पार्टी का काम करता रहा हूँ चलिए चुनावों के बीच आपने अपने इतना समय दिया आपका बड़ा हेक्टिक शेडूल है इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद आप हमारे साथ जुड़े और न्यूज 18 के साथ आपने हर उस सवाल का जवाब दिया जो देश की जनता आपसे शायद जानना चाहती है बहुत बहुत शुक्रिया धन्यवाद आपका अभीशी इस बहाने मुलाकात हुई चुनाव के ज़रान बहुत अच्छा रगा धन्यवाद अच्छा रगाम